विवर्स आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ ट्रामा इश्क मुर्षद के बारे में अधाकारी के जोर दिखाने वाले तमाम अधाकाराओं के रियल लाइफ पार्टनर्स आईए आज की इस वीडियो में जाने की कोशिश करते हैं तो उससे पहले आपसे छोड़ी सी गुदारिश है और ये अधाकारा ड्रामा तेरे आने से और ड्रामा डॉली डार्लिंग से काफी शौरत हासिल कर चुकी है अब बात करते हैं सीनी अधाकारा सलमा हसन की तो वीवर्ड ये अधाकारा ड्रामा मेरे हमनशी और ड्रामा फैरी टेल के दोनों सीक्वल्स में काफी शौरत हासिल कर चुकी है इनकी शादी असफर अली के साथ हुई और इनकी एक हसीन सी बेटी भी है लेकि इनकी शादी जादा सक्सेस्फुल ना रह पाई और इनकी डाइवोस हो गई और अज़ा सिंगल पेरेंट इन्हें अपनी बेटी की परविश खुद करना पड़ी अब बात करते हैं सीनिर अदाकार नूरुल हसन की दो वीवर्स ये अदाकार ड्रामा ये ना थी हमारी किस्मत और ड्रामा मुझे प्यार हुआ था बेटाकारी के जोहर दिखा चुकी हैं और ये मारिड हैं इनकी फामली नौन आर्टिस्ट फामली है अब बात करते हैं वीवर्स हैंसम अदाकार बिलाल अबास खान के बारे में जो कि ड्रामा और रंग रेजा, ड्रामा एतबार, ड्रामा दोबारा से काफी शौरत हासिल कर चुकी हैं और वीवर्स ये सजल अली के साथ बहुत से ड्रामाज में चुके इनोंने काम किया तो इनकी शादी को लेकर काफी रूमर्स ये सामने आए कि शायद ये सजल अली के साथ रिलेशन में है स्पेशली जब से सजल का आद रजामीर के साथ ब्रेक अप हो गया है लेकिन वीवर्स ये अफिशली सिंगल है इनका कहना ये है कि सजल अली इनकी बहुत अच्छी दोस्त है अब बात करते हैं अदरान जाफिर की तो वीवर्स इनकी शादी फरहीन जाहरा के साथ हुई इनकी एहलिया किसी मौडल से कम तो नहीं नजराती लेकिन शोबी से तालुक नहीं रखती और ये अदाकार ड्रामा हमतुम और ड्रामा चांदतारा से काफी शौरत हासिल कर चुके हैं अब बात करते हैं वीवर्स हैंडसम अदाकार उमर शहजाद की तो ये अदाकार भी ड्रामा हमतुम में भी नजराए और इससे पहले ड्रामा सास बहु में भी ये अदाकार ओफिशली सिंगल है अब बात करते हैं हीरा तरीन की तो विवर्ज ये खुबसुरत अदाकारा हैंसम अदाकार अली सफीना की बीवी है और ये अदाकारा ड्रामा खुदा मेरा भी है और ड्रामा मेरे बन जाओ से काफी शौरत हासिल कर चुकी है और ये मशूर अदाकारा जारातरीन की बहन भी है अब बात करते हैं उमेर राना की तो वीवर्ज ये सीनियर अदाकार उमेर राना ड्रामा पिंजरा और ड्रामा संगे मर्मर से काफी शौरत हासिल कर चुके हैं और इनकी एहलिया का नाम माईरा राना है इनकी एहल याश होबिस से तालुक नहीं रखती लेकिन इन्हें काफी सपोर्ट करती है आप बात करते हैं सीनिय अदाकार शबीर जान की तो वीवर्ड इनकी पहली शादी इनकी फैमिली में हुई जो कि इनकी डाइवोस हो गई और दूसरी शादी इनकी मशूर अदाकारा फरीदा शबीर के साथ हुई फरीदा से इनकी एक बेटी है वो भी डिफरेंट ड्रामाज में सपोर्टिंग ड्रोल्स में काम करती हुई नजर आ रही है और ये अदाकार ड्रामा जूटी ड्रामा दोबारा से काफी शौरत हासिल कर चुकी है अब बात करते हैं समिया ममतास की तो वीवर्स ये खुबसूरत अदाकारा बहुत से ड्रामाज में लीड ड्रोल में नजर आती थी इनको सबसे ज़धा शौरत ड्रामा मेरी जाद जर्राय बेनिशां से मिली थी उसके बाद ये ड्रामा उड़ारी में भी नजर आए इनको वहां भी बेहत मुहबत मिली और अब वैजा सीनिर आर्टिस्ट से डिफन ड्रामाज में नजर आती हैं यदाकारा मैरिड हैं इनके हजबन डारेक्टर हैं और शो बिस से तालुब नहीं रखते इनका हैंडसम सा एक बेटा भी है जो कि निदा यासिर के शो में पहली बार ये अपनी बेटे के साथ आई तो देख कर हर कोई हका बका ही रह गया था और इनकी एक बेटी भी है अब बात करते हैं दूरे फिशान सलीम की तो वीवर्ज ये अदाकारा ड्रामा कैसी तेरी खुदगर्जी में दानिश सेमूर के अपोजिट नजर आई और इनकी जोड़ी को ऑन स्क्रीन बेहत महबत मिली और इसके बाद अब ये अदाकारा ड्रामा जैसे आपकी मर्जी में भी अदाकारी के जोहर दिखा रही है ये अदाकारा ओफिशली सिंगल है तो वीवर्ज ये था ड्रामा इश्क मुर्शित की मुकमल कास्ट और उनके रियल लाइफ पार्टनर्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और मेरे चैनल शोबिज नाओ को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा मैं मिलूंगी किसी नए इंट्रेसिंग सी वीडियो के साथ बहुत ही जल्द अपना और अपने प्यारों का धेरों सा ख्यार रखियेगा अल्ला निगे बान